नमस्कार मित्रों, Naresh IAS academy digital platform पर आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे IAS mains exam के लिए क्वेश्चन एवं answer writing session का नेक्स्ट पार्ट। इससे पहले हम gs paper 1 पर तीन क्वेश्चन और उनके आंसर का विश्लेषण कर चुके हैं। ये हमारा फोर्थ क्वेश्चन इस सीरीज में है और यह क्वेश्चन IAS mains exam 2021 में पूछा गया है मध्यकालीन भारत के इतिहास से। काफी स्टूडेंट हमको लगातार आंसर लिख करके भेज रहे हैं हिंदी और अंग्रेजी दोनों माध्यम में, तो दोनों माध्यम के लिए अलग-अलग हम विश्लेषण प्रस्तुत कर रहे हैं। तो ये हिंदी माध्यम छात्रों के लिए है। तो ऐसे ही एक छात्र ने एक आंसर लिख के भेजा, फिर हमने उसको टाइप कराया और टाइप करने के बाद फिर ये आपके सामने डिस्प्ले किया जा रहा है। तो पहले हम इस छात्र के द्वारा जो आंसर लिख करके भेजा गया इसका मूल्यांकन करेंगे और फिर देखेंगे कि इसको अधिकतम कितने मार्क्स मिल सकते हैं। तो इसका आंसर आपको 150 शब्द में लिखना है और इसके लिए अधिकतम 10 मार्क्स निर्धारित हैं। उसके बाद फिर हम अपना गाइडेंस इसमें प्रोवाइड करेंगे कि आपको मैक्सिमम मार्क्स इसमें कितने मिल सकते हैं। तो then IAS mains exam के लिए gs paper 1 और gs paper 2 UPSC के सिलेबस के अकॉर्डिंग मैं पहले ही पूरा डिस्कस कर चुका हूं और अगर आप उन वीडियोस को सुनते हैं या देखते हैं तो डेफिनेटली I can ensure 90% तक आपकी प्रिपरेशन का पार्ट उनसे कवर हो जाएगा। रिमेनिंग पार्ट के लिए आप हमारी वेबसाइट पर कांटेक्ट कर सकते हैं। ऑफलाइन क्लासेस के लिए आप कांटेक्ट कर सकते हैं कि 20 दिन में हम जीएस के एक पेपर को पूरी तरह से कवर करते हैं। तो जिस प्रकार की भी डिफिकल्टी आपको फील हो तो then you immediately must contact. तो आइए सबसे पहले इस छात्र के आंसर को हम पढ़ते हैं, इसकी क्वालिटी क्या है, और इसको देखने के बाद, सुनने के बाद आपको भी पता लग जाएगा कि इस आंसर में इसको कितनी मार्किंग होनी चाहिए। ठीक है, तो देखिए क्वेश्चन है, भक्ति साहित्य की प्रकृति का मूल्यांकन करते हुए भारतीय संस्कृति में इसके योगदान का निर्धारण कीजिए। तो answer writing कैसे की जाती है, टाइम मैनेजमेंट कैसे किया जाता है, मैं पिछले वीडियो में बहुत डिटेल में डिस्कस आपके सामने कर चुका हूं। तो यहाँ पर 150 शब्द दिए हैं, इसका मीनिंग ये हुआ कि आपको 6 मिनट में इसका आंसर लिखना है और अधिकतम 10 अंक आपको दिए गए हैं। तो एक एक हम, अंक हम कैसे बढ़ा सकते हैं, तो लगातार मैं इस बारे में आपको गाइड कर रहा हूं। क्वेश्चन को कम से कम दो बार आपको पढ़ना है, क्वेश्चन को पढ़ते ही आपको उन हाईलाइटेड एरियाज को ढूंढना है और उनमें एक संबंध आपको स्थापित करना है, फिर आपको इसमें स्टैंड लेना होता है। तो जैसे इस क्वेश्चन को आपने पढ़ा तो इसमें मेनली दो पार्ट हैं, एक तो भक्ति साहित्य की प्रकृति की आपको बतानी है और दूसरा भक्ति साहित्य का भारतीय संस्कृति में योगदान क्या है। तो पहले भक्ति साहित्य की नेचर के बारे में हम लिखेंगे और उसके बाद भक्ति साहित्य का भारत की संस्कृति में योगदान क्या है। अगर इन दोनों में आपने रिलेशन बिठा दिया आंसर में तो गारंटीड आपको 80% तक की मार्किंग होगी। और अगर मेंटल लेवल पर आप क्लियर नहीं है कि भक्ति साहित्य का नेचर क्या होता है, संस्कृति में कैसे कंट्रीब्यूशन ने दिया, तो फिर आपको पुअर मार्क्स आने वाले हैं।
तो शुरुआत करते हैं इस छात्र के आंसर को पढ़ के। इन्होंने लिखा है कि भक्ति साहित्य का अर्थ है मध्यकालीन भारतीय इतिहास में भक्ति संतों द्वारा लिखा गया साहित्य। इन संतों में प्रमुख हैं शंकराचार्य, रामानुज, रामानंद, कबीरदास, गुरु नानक, दादूदयाल, चैतन्य महाप्रभु एवं मीराबाई। भक्ति साहित्य की प्रमुख विशेषताएं हैं ईश्वर के प्रति आस्था एवं प्रेम को व्यक्त करना, पहली विशेषता इन्होंने बताई है। फिर इसके बाद सार्वभौमिक समानता पर बल देना, जाति एवं वर्ण आधारित भेदभाव का विरोध करना, महिलाओं के लिए समानता एवं सामाजिक न्याय का समर्थन करना, धार्मिक कर्मकांडों के स्थान पर सरल जीवन पर बल देना। भक्ति साहित्य ने भारतीय संस्कृति में नवीन ऊर्जा एवं विश्वास का संचार किया और संस्कृत जैसी अभिजात्य भाषा के स्थान पर क्षेत्रीय भाषा में उपदेश करना तथा लोक जीवन की परंपराओं एवं जीवन शैली को समृद्ध करना। इसके बाद इन्होंने लिखा है इसका कंक्लूजन, भक्ति साहित्य ने स्थापत्य कला के अंतर्गत मूर्ति एवं मंदिर निर्माण शैली को प्रभावित किया तथा चित्रकला में लोक जीवन का प्रस्तुतिकरण किया। इस प्रकार भक्ति साहित्य निसंदेह रूप से मुस्लिम शासन व्यवस्था के अंतर्गत भारतीय संस्कृति की निरंतरता बनाए रखने में सफल रहा। ये आंसर आपने देख भी लिया और सुन भी लिया। तो then अब आप इसको जज कर सकते हैं कि टेन में से इसको कितने मार्क्स दिए जाने चाहिए। तो then आपके अकॉर्डिंग इसका विश्लेषण क्या रहा? मेरे अकॉर्डिंग ये आंसर औसत स्तर का तो है, यानी क्वेश्चन में जो डिमांड की गई है उसके अकॉर्डिंग इसमें एक डायरेक्शन नजर आती है। तो इन्होंने पहले भक्ति साहित्य की प्रकृति को बताया है और फिर भक्ति साहित्य का भारत की संस्कृति में योगदान बताया है। तो औसत आंसर तो ये माना जाएगा, लेकिन आप जानते हो कि अगर औसत अंक हमारे आते हैं answer writing में तो हमारा आईएएस बनने का सफर पूरा नहीं हो सकता, क्योंकि ये जो लड़ाई है इंडिया में सबसे एक्सीलेंट लोगों के बीच में हो रही है, देश की सबसे बड़ी सेवा को प्राप्त करने के लिए। इसलिए आपको आंसर तो हमेशा अबव the average, औसत से ऊपर स्तर के ही लिखने होंगे। तो फिर भी अगर इसको एग्जामिनर अगर मार्क्स देगा तो मेरे अकॉर्डिंग इसको दस में से चार तक नंबर तो मिलने ही चाहिए, four marks. He deserve for the four marks out of the ten. लेकिन इससे हमारा काम नहीं चलेगा, हमें कम से कम छः और सात मार्क्स तक इसमें अर्न करने चाहिए थे। अब इसमें कमी क्या है उस पर हम आते हैं और फिर आप इसमें अपनी तरफ से भी सोच सकते हैं। तो सबसे पहले तो इसमें एक इंट्रोडक्शन उन्होंने बताया भक्ति साहित्य का अर्थ क्या है। तो आपको ये बताना पड़ेगा कि भक्ति साहित्य सातवीं शताब्दी से लेकर के और लगभग सत्रहवीं शताब्दी तक निरंतर विभिन्न भाषाओं में भक्ति संतों द्वारा लिखा गया है। तो एक तो इसमें टाइमलाइन कहीं भी नहीं है, सातवीं शताब्दी से सत्रहवीं शताब्दी के मध्य तक। तो जब टाइमलाइन नहीं होती है इतिहास के किसी आंसर में तो ये आपकी क्वालिटी को कमजोर करता है, क्योंकि कोई सामान्य व्यक्ति इस आंसर को पढ़ेगा तो उसको ये क्लियर नहीं हो रहा कि भाई ये साहित्य लिखा कब गया था, इतिहास के कौन से कालखंड में इसकी रचना हुई थी। तो अगर आप टाइमलाइन बता देते हैं कि सातवीं से सत्रहवीं शताब्दी के मध्य भक्ति संतों ने लिखा और फिर कुछ भक्ति संतों के आप नाम इसमें दे सकते हैं, तो ये क्लियर हो जाएगा कि इन संतों ने इस ड्यूरेशन में इस साहित्य को लिखा है, राइट। अब आपको सीधे आना है कि भक्ति साहित्य की प्रकृति क्या है, नेचर क्या है। अब इस स्टूडेंट ने भक्ति साहित्य की प्रकृति की बजाय इसकी विशेषताओं को लिखा है, कैरेक्टर्स को। तो कैरेक्टरिस्टिक्स, विशेषताएं और प्रकृति में थोड़ा सा अंतर होता है। तो मुझे लगता है कि ये छात्र प्रकृति का अर्थ ही नहीं जानता है। तो भक्ति साहित्य की प्रकृति अगर आपको लिखनी थी तो आपको ऐसे लिखना था कि भक्ति साहित्य की प्रकृति निम्न प्रकार की दिखाई देती है, निम्न प्रकार की है। पहला, भक्ति साहित्य में ईश्वर की निर्गुण परंपरा और सगुण परंपरा का उल्लेख किया गया है। यानी भक्ति साहित्य निर्गुण और सगुण ईश्वर की अवधारणाओं पर आधारित है, ये एक उसकी नेचर हुई। निर्गुण परंपरा का जो व्याख्यान किया गया है उसमें मुख्यतः कबीरदास, गुरु नानक, दादू दयाल हैं। और सगुण परंपरा में जो संत हैं उसमें आप बता सकते हो कि चैतन्य महाप्रभु हैं, मीराबाई हैं, वल्लभाचार्य हैं। तो ये आपको बताना पड़ेगा कि पहली इसकी प्रकृति सगुण और निर्गुण परंपरा के रूप में बनी हुई है। अब चूंकि 150 शब्द में लिखना है, आपको वर्ड लिमिट का ध्यान रखना है, तो थोड़ा सा सगुण और निर्गुण के बारे में बता देंगे कि निर्गुण परंपरा ईश्वर के अस्तित्व में, स्वरूप में गुणों के अतिरेक पर बल देती है, जबकि सगुण परंपरा ईश्वर में तात्विक और नैतिक दो प्रकार के गुणों का उल्लेख करती है, समावेश करती है। इसी प्रकार से आप बताओ कि भक्ति साहित्य धार्मिक और धर्मनिरपेक्ष दोनों प्रकार की प्रकृति को समाहित करता है। यानी कुछ भक्ति संत हैं जो हिंदू परंपरा के अनुसार वेद से लेकर के पुराणों तक जो साहित्य लिखा गया है उसमें भगवान के बारे में, ईश्वर के बारे में जो कुछ है उसके अनुरूप संतों ने अपना प्रवचन किया है। लेकिन कुछ संत ऐसे भी हैं जिन्होंने हिंदू सनातन संस्कृति के बियॉन्ड जाकर के, परे जाकर के और एक धर्मनिरपेक्ष रूप में साहित्य को लिखने का प्रयास किया है, जैसे दादू दयाल हैं। तो दादू दयाल किसी ईश्वर की बात कहाँ कहते हैं, राम की, कृष्ण की, या भगवान शिव की, तो वो निर्गुण ईश्वर की बात करते हैं। तो then वो हिंदू सनातन संस्कृति का पार्ट होते हुए भी हमारे लिटरेचर को एक्सीड कर जाते हैं। कबीरदास, कबीरदास के लिए ईश्वर का अर्थ क्या है? दोनों की बात करते हैं, वो अल्लाह और राम दोनों को मानते हैं, किसी पर्टिकुलर भगवान के वो समर्थक नहीं माने जाते हैं, इसलिए वो निर्गुण विचारधारा के समर्थक हैं। तो धार्मिक और धर्मनिरपेक्ष दोनों प्रकार की प्रकृति हमको इसमें दिखाई देती है। एक और प्रकृति बताओ इसमें कि भक्ति साहित्य अपनी प्रकृति में सार्वभौमिकता और सर्वव्यापकता पर बल देता है। यानी भक्ति जो साहित्य है, यूनिवर्सलिज्म, भक्ति साहित्य में जिस तरीके से व्याख्यान किया गया है वो भारत के लिए नहीं है, पूरी दुनिया के लिए संभव है। हर, हर वर्ग, हर जाति, धर्म के लिए वह स्वीकार करने योग्य हो सकता है। तो ये कुछ नेचर आपको बतानी होगी शॉर्ट में। इसके बाद फिर आप सेकंड पॉइंट में आप बताएंगे कि भक्ति साहित्य ने भारत की संस्कृति में क्या योगदान दिया। अब आपको संस्कृति में बताना है पैराग्राफ चेंज करके कि भक्ति साहित्य ने भारतीय संस्कृति में निम्नांकित आधारों पर योगदान किया है। पहला, भक्ति संतों ने क्षेत्रीय भाषाओं में उपदेश दिए, जैसे बंगला भाषा में चैतन्य महाप्रभु ने, मारवाड़ी राजस्थानी भाषा में मीराबाई ने, कबीरदास ने सदुक्कड़ी भाषा में, तुलसीदास, वल्लभाचार्य अवधी भाषा और कई संतों ने ब्रिज भाषा का प्रयोग किया है। महाराष्ट्र के जो संत हैं एकनाथ, ज्ञानेश्वर हुए, रामदास, तुकाराम, मराठी भाषा में उन्होंने अपने प्रवचन किए। तो then इन भक्ति संतों ने भारतीय संस्कृति के भाषागत आयाम को और अधिक विस्तार प्रदान किया। अभी तक भारतीय संस्कृति में संस्कृत जैसी अभिजात्य भाषा का, का प्रा-, प्राधान्य था, उसकी प्रमुखता बनी हुई थी, तो उसको इन्होंने तोड़ दिया। दूसरा योगदान क्या है? भक्ति संतों ने हिंदू सनातन संस्कृति की स्थापत्य शैली, वास्तु शैली को प्रभावित किया है। अर्थात शंकराचार्य ने पूरे भारत में चार मठ स्थापित किए, केदारनाथ, बद्रीनाथ से लेकर के द्वारिका, जगन्नाथपुरी और रामेश्वरम तक। और बद्रीनाथ से लेकर के और इन चारों मठों को उन्होंने जिस तरीके से बनाया, ये हमारी एक आर्किटेक्चरल स्टाइल बन गई। और बाद में भारत के विभिन्न क्षेत्रों में जो स्थापत्य कला विकसित हुई धार्मिक क्षेत्र के अंतर्गत, उसमें इन मठों को विशेष महत्व प्रदान किया गया है। इसी प्रकार भक्ति साहित्य में भक्ति संतों ने विभिन्न प्रकार की, अ, गायन शैली, नृत्य शैली और संगीत में यंत्रों का प्रयोग किया। तो चैतन्य महाप्रभु ने भारतीय संस्कृति में संकीर्तन शैली को बढ़ावा दिया। तो संस्कृति में संकीर्तन शैली एक नया तत्व यहां से जुड़ता है। क्षेत्रीय गायन शैलियां, क्षेत्रीय नृत्य शैलियां, डांसिंग स्टाइल और लोक शैली भक्ति साहित्य के आधार पर पूरे भारतवर्ष में बाद में डेवलप होती हैं। और भक्ति साहित्य ने भारतीय संस्कृति में भाईचारा और सामाजिक सौहार्द को आगे बढ़ाया तथा हमारी गौरवशाली परंपरा एवं मूल्यों को निरंतरता प्रदान की। यानी संतों ने जिस तरीके से अपने उपदेश दिए, उनके माध्यम से हमने उन संतों के प्रमुख स्थान बनाए, उनके जन्म दिवस और निर्वाण दिवस आज तक पूरे भारतवर्ष में मनाए जाते हैं, तो वो जयंती बन गई है। कबीरदास की जयंती, तुलसीदास जी की और रामानंद जी की, वल्लभाचार्य, चैतन्य महाप्रभु का, तो हर संत का एक दिन आता है, उसके अनुरूप पूरे भारतवर्ष में फेस्टिवल्स आयोजित किए जाते हैं। तो ये भारतीय संस्कृति में एक नवीन तत्व का समावेश हुआ है। इस तरीके से अगर आप लिखते हैं कि भारतीय संस्कृति में इन इन तत्वों को उन्होंने जोड़ा है, तो फिर आपका आंसर लाइन और लेंथ के आधार पर है, तो गारंटीड आपको इसमें 70% तक की मार्किंग हो सकती है। और ध्यान रखना है कि 50% से अधिक की अगर आपकी मार्किंग हो रही है, अंक आ रहे हैं, तो फिर आप आईएएस बनने की रेस में शामिल हैं, अपने आप को उसका हिस्सा आप मान सकते हैं। 50% से कम अंक आ रहे हैं तो फिर आपका ये सपना पूरा होने वाला नहीं है। तो बार बार मैं आपको यही कहना चाहूंगा कि जितना आप पढ़ते हो, जहां से भी, जिस भी सोर्स से पढ़ने के बाद उसको आपको answer writing में कन्वर्ट करना, पर डे एक आंसर जरूर लिखना है 200 से 250 शब्द का। और ये आपका एक अपने प्रति वादा होना चाहिए, प्रतिबद्धता होनी चाहिए कि हाँ मुझे एक आंसर पर डे लिखना ही होगा। अदरवाइज नॉलेज अनलिमिटेड है, इस नॉलेज को हमें प्रिंटिंग स्टाइल में लाना होगा और अपने वर्बल एक्सप्रेशन को लगातार इंप्रूव कीजिए, क्योंकि आपको इंटरव्यू को भी फेस करना है। इंडिया में जो भी लड़के लड़कियां कोचिंग करते हैं उसकी सबसे बड़ी जो कमी है वो ये बता रहा हूं, मैंने भी लंबे समय तक कोचिंग की थी कि उनमें answer writing और हमारे इंटरव्यू वाले पार्ट पर फोकस नहीं किया जाता और बाद में फिर हम हार जाते हैं और हमें सफलता के द्वार से वापस आना पड़ता है। तो इन चीज़ों पर थोड़ा सा गौर कीजिए, आप जुड़े रहिए, ठीक है, धन्यवाद।